Hello friends, Hello mothers, how are you? Speech therapy के second video में आज हम discuss करेंगे कि बच्चे के पास sounds है तो sounds के बाद हमने उसको alphabet कैसे सिखाना है? मैंने first video में ये बताया था कि बच्चे के पास अगर बस कोई भी sound है तो आप उसको सबसे पहले first of all sounds निकालना सिखाईए. जब बच्चा sounds निकालने लग जाए चाहे वो एक, दो, तीन में निकाले, interest लेने लग जाए, then आप try करिए कि बच्चे को A to Z कैसे सिखाना है? A to Z सिखाने के लिए बच्चे को हमने सबसे पहले क्या करना है कि A to Z के flashcards लेने हैं और बच्चे को daily 10 मिनट दिखाने ही दिखाने हैं और साथ में sounds निकालनी है, first target हमारा ये रहेगा कि बच्चा जो है हमें eye contact दे, अगर बच्चा आपको eye contact दे रहा है, बहुत अच्छी बा flashcard के साथ ये सीच करनी है, बच्चे की एक routine fix हो जाती है कि मेरी ममा आज ये काम दुबारा जरूर करेगी, eye contact देने के बाद उसका धीरे धीरे आप देखिएगा, interest develop होगा, एक दिन definitely वो कोई आबासा, कोई ना कोई sound निकालने की कोशिश जुरूर करेगा, लेकिन हमें इस चीज को reputation पर रखना है, reputation is must, अगर हम reputation पर नहीं रखेंगे तो बच्चा कहीं न कहीं थोड़ा सा ignore हो जाता है, और हमारा speech को improve करना हमारा target सबसे first है, speech बच्चे की बहुत ज़रूरी है, वरना बच्चे के अंदर एक बेचैनी और चुड़चीडा पन बहुत ज़ादा लग है, वो बहुत खुश रहने लगी, इवन कि उसकी जो progress है, day by day बहुत improve हो रही है, तो हमने बच्चे की speech पर ज़रूर काम करना है सासाथ, speech के लिए हमें बच्चे की massage के उपर भी focus करना है, inside और outside, और अंदर जो है कुछ tools हैं जिसकी मैंने बहुत पहले videos post की थी, अगर आप चाहे तो बाई करके खुदी घर पे कर सकते हैं, टांग exercise करवा सकते हैं, तो इस तरीके से जो है हमें massage के सासाथ बच्चे को जो है sounds पर सबसे पहले ले के आना है, आई contact हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, तो हमने जो flash cut के साथ बच्चे को A to Z daily दिखाना है, दिखाने के सा साथ जो है हमने अलग-अलग तरीके से sound निकालनी है, और move भी बनाना है ताकि बच्चा उसको देखे और थोड़ा लंबा करके बोलना है, आ, बा, का, ड, इ, sometimes अगर आपको बच्चे के साथ fun भी करना पड़े तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, इ, आ, बा, तो बच्चा इन ची परक पड़ता है, मैं आपको वीडियो दिखाती हूं कि मैं आपनी बेटी को डेली बेसिस पे कैसे प्रैक्टिस करवाती हूं, प्लीज आप देखी वीडियो, आ, बा, का, ड, इ, फ, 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 ग, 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 ह, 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 आई, ज, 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 के, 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 ला, म, म, न, आ, ओ, व, प, क्याव, आ, स, स, ता, यू, व, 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 ह, व, ज, ज, ज,